हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with team Banaras में। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे कि अभी तक सीडीपी के थ्योरीज पोर्शंस चैप्टर्स कंप्लीट करवा दिए गए हैं और आज इसे स्टार्ट करने वाले हैं सीडीपी के मॉक टेस्ट, जो आपके CTET एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी अभी तक थ्योरीज पोर्शंस कंप्लीट करवाए गए हैं वो सभी आपके CTET एग्जाम में पूछे जाने वाले चैप्टर्स हैं। तो आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए क्योंकि आपके CTET एग्जाम के लिए यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो आज के मॉक टेस्ट में हम 15 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और आप लोग बताइएगा कि आप लोगों ने 15 में से कितने सही किए और कितने गलत। तो इसके लिए आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए। ऑप्शन फर्स्ट करा है धैर्य और दृढ़ता, शिक्षण पद्धतियों और विषयों के ज्ञान में दक्षता, अतिमानक भाषा में पढ़ाने में दक्षता, पढ़ाने की उत्सुकता। तो आप लोग बताइए कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है, धैर्य और दृढ़ता। प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में सबसे महत्वपूर्ण विशेषता जो है वह है धैर्य और दृढ़ता। क्वेश्चन कह रहा है कि एक शिक्षक अपने लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण विद्यार्थियों को पूरी कक्षा में कहीं भी बैठने की अनुमति देता है। कुछ शिक्षार्थी एक साथ बैठते हैं और चर्चा करते हैं या सामूहिक पठन करते हैं, कुछ चुपचाप बैठकर अपने आप पढ़ते हैं। एक अभिभावक को यह पसंद नहीं आता। इस स्थिति से निपटने का निम्न में से कौन सा तरीका सबसे बेहतर हो सकता है? पहला ऑप्शन कह रहा है कि अभिभावकों को प्रधानाचार्य से अनुरोध करना चाहिए कि उनके बच्चों का अनुभाग बदल दे। अभिभावकों को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए। थर्ड ऑप्शन कह रहा है कि अभिभावकों को उस विद्यालय से अपने बच्चों को निकाल देना चाहिए। और लास्ट ऑप्शन कह रहा है कि अभिभावकों को प्रधानाचार्य से शिक्षक की शिकायत करनी चाहिए। तो आप लोग बताइए कि इसमें से कौन सा राइट आंसर है। तो देखिए यहाँ पर जो बी ऑप्शन है बिल्कुल सही है कि अभिभावकों को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है वह अवस्था कौन सा है? ऑप्शन फर्स्ट कह रहा है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, संवेदी प्रेरक अवस्था। आपको अगर आंसर पता है तो कमेंट जरूर करिए और बताइए कि इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर right answer option number C, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा किसी वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है। इस अवस्था का प्रसार जो है सात से ग्यारह वर्ष होता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि मन का मानचित्रण संबंधित है। ऑप्शन फर्स्ट कर रहा है साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से, मन का चित्र बनाने से, मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से, बोझ मतलब समझ बढ़ाने की तकनीक से। आप लोग बताइए कि इसमें से कौन सा राइट आंसर है।
तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। तो देखिए यहाँ पर इसका अर्थ होता है कि किसी कार्य को करने से पहले उसकी एक रूपरेखा मन में बना लेना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों को सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका है। ऑप्शन फर्स्ट करा है कि महंगी और चमकदार सहायक सामग्री का प्रयोग करना, सरल और रोचक पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग करना, कहानी कथन पद्धति का प्रयोग करना, क्षमता के अनुसार विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। तो आप लोग बताइए कि इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, क्षमता के अनुसार विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट करा है कि निम्न में से कौन सा शिक्षार्थियों में सृजनात्मकता का पोषण करता है। ऑप्शन फर्स्ट करा है कि प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने के अवसर उपलब्ध कराना, विद्यालयी जीवन के प्रारंभ से उपलब्धि के लक्ष्यों पर बल देना, परीक्षा में अच्छे अंकों के लिए विद्यार्थियों की कोचिंग करना, है कि अच्छा शिक्षा के व्यवहारिक मूल्यों के लिए विद्यार्थियों का शिक्षण। तो आप लोग बताइए कि इसमें से राइट आंसर कौन सा है, कमेंट करके बताइए, जल्दी से बताइए कि इसमें से राइट आंसर कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, प्रत्येक शिक्षार्थी में अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने के अवसर उपलब्ध कराना। क्वेश्चन कह रहा है कि पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ करता है। ऑप्शन फर्स्ट कह रहा है कि औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, मतलब बारह वर्ष एवं ऊपर, संवेदी प्रेरक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो आप लोग आंसर करके बताइए कि कौन सा राइट आंसर है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। इसमें क्या होता है कि औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था जो है यह बारह वर्ष के ऊपर होता है और औपचारिक संक्रियात्मक की अवस्था संज्ञानात्मक विकास की अंतिम अवस्था है या ग्यारह वर्ष के बाद होता है। मूल रूप से यह अवस्था जो है तार्किक चिंतन की अवस्था कहलाती है। इस अवस्था का बालक अन्य वस्तुओं के अतिरिक्त स्वयं के विचारों के संबंध में विचार करने में समर्थ हो जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सीखना समृद्ध हो सकता है यदि ऑप्शन फर्स्ट कह रहा है कि कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री का प्रयोग किया जाए, शिक्षक विभिन्न प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण का प्रयोग करें, कक्षा में आवधिक परीक्षाओं पर अपेक्षित ध्यान दिया जाए, वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करे और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि इसमें से कौन सा राइट ऑप्शन है।
तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करे और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए। ओके, चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्न में से कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं मानना चाहिए। ऑप्शन फर्स्ट करा है कि सीखना एक व्यापक प्रक्रिया है, सीखना लक्ष्योन्मुखी होता है, अनअधिगमक भी सीखने की प्रक्रिया है, है कि शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहां अधिगम प्राप्त होता है। तो आप लोग आंसर करके बताइए कि इसमें से कौन सा राइट ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहाँ अधिगम प्राप्त होता है। ओके, चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित विद्यार्थी के साथ कक्षा में विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए, को निचले स्तर के कार्य करने की छूट मिलनी चाहिए। तो आप लोग बताइए कि इसमें से कौन सा राइट ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सीढ़ी के माध्यम से सहायता उपलब्ध करानी चाहिए। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। तो तो देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंध नहीं है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करा है कि संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता, शरीर में अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना, सानिध्य मतलब संगति की आवश्यकता। डी करा है कि सामाजिक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता। तो आप लोग बताइए कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा है। ठीक यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर बी, शरीर में अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकालना। तो देखिए यहाँ पर शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को नियमित रूप से बाहर निकालना एक शारीरिक आवश्यकता है, न कि सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकता। तो इसलिए बी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वह कौन सा स्थान है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। ऑप्शन फर्स्ट करा है विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण, सभागार, घर, खेल का मैदान। तो आप लोग बताइए कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर ए, विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण। तो इसमें क्या होता है कि विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण के द्वारा ही बच्चे के संज्ञानात्मक अर्थात ज्ञान से संबंधित विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है, क्योंकि विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण ही एक ऐसा स्थान है जहां उस शिक्षार्थी को ज्ञान संबंधी आवश्यकताओं और उसकी समस्याओं का निदान किया जा सकता है। तो इसलिए जो ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल सही है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
तो देखिए क्वेश्चन कर रहा है कि डैश को एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है। ऑप्शन फर्स्ट कर रहा है कि शिक्षक द्वारा दिया गया उपचारात्मक कार्य, विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना, कक्षा में एकदम खामोशी, कक्षा में अधिकतम उपस्थिति। तो आप लोग बताइए कि इसमें से कौन सा राइट ऑप्शन है। यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर बी, विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना। तो इसमें क्या होता है कि विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना जो है एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है, क्योंकि अभिप्रेरक किसी भी व्यक्ति को व्यवहार करने के लिए शक्ति प्रदान करता है। छात्र अपने अधिगम संबंधी लक्ष्यों को तभी प्राप्त कर सकता है जब भी वह अभिप्रेरित है। अध्यापक छात्रों के पूर्व अनुभवों तथा विशेषकर रुचियों को प्रयोग में लाकर अधिगम के लिए अभिप्रेरित कर सकता है। तो इसलिए जो बी ऑप्शन है बिल्कुल सही है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि निम्न में से कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है। ऑप्शन फर्स्ट कर रहा है कि वह जो प्रभावपूर्ण एवं उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है। ऑप्शन नंबर बी कर रहा है कि वह जो अमूर्त रूप से सोचता रहता है। सी कर रहा है कि वह जो नए परिवेश में स्वयं को समायोजित कर सकता है। वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है। तो देखिए इनमें से बताना है कि कौन सा बुद्धिमान बच्चों का लक्षण नहीं है। तो आप लोग बताइए कि इसमें से कौन सा राइट ऑप्शन है, कमेंट करके बताइए। तो देखिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर डी, वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है। तो जो लंबे प्रश्न के उत्तर को समझने की जगह उसे रटने की क्षमता रखता है, तो यह बुद्धिमान बच्चों का लक्षण नहीं माना जाता है। तो इसलिए डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय डैश को जाता है। पावलोव, कोहलबर्ग, स्किनर, पियाजे। कमेंट करके बताइए कि इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर डी, पियाजे। तो पियाजे बोले हैं कि बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने 15 क्वेश्चंस पूरे सॉल्व कर लिए हैं। आप लोग बताइए कि आप लोगों ने 15 में से कितने सही किए हैं और कितने गलत किए हैं। वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए और साथ ही साथ study with team banaras को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।